नमस्कार दोस्तों, ViralVirus में आपका फिर से स्वागत है और मेरा नाम है राजेश वर्मा। दोस्तों आज मैं आपको कुछ ऐसे एप्लीकेशंस के बारे में बताने वाला हूं जो hacking के काम आते हैं और ये android पे है तो आपको बिल्कुल भी फ्री में मिलेगा ये गूगल Playstore से। इसको आप डाउनलोड कर सकते हैं और इसको यूज़ कर सकते हैं। तो मैं आपको कुछ पांच ऐसे टूल्स बताने वाला हूँ जिसका आप यूज़ कर सकते हैं इंटरनेट पर अपने android फ़ोन पर। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमारे पास जो टूल है वो है टेम्प मेल। यहाँ पर आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं Playstore पे जाके, ये बिल्कुल फ्री रहेगा और इसमें कोई भी चार्जेस आपको नहीं लगेगा। इसमें एडवर्टाइजमेंट भी नहीं आता है तो काफ़ी अच्छा रहेगा आपके लिए अगर आप टेम्प मेल डाउनलोड करते हैं और यूज़ करते हैं तो। इसका काम क्या होता है, क्या है, आपको कई बार ऐसे बहुत सारे वेबसाइट्स होते हैं जिसमें आपका ईमेल आईडी पूछा जाता है, जहाँ पर आप अपना ईमेल आईडी लगातार देते रहते हैं और आपके ईमेल आईडी पर नोटिफिकेशन आते रहता है। तो उससे बचने के लिए आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पर टेम्प मेल डाउनलोड कर लीजिए और यहाँ पर आपको सिंपल सा एक चेंज में क्लिक करना है। जैसे ही आप चेंज में क्लिक करेंगे आपको काफी सारे ऐसे ईमेल आईडी यहाँ पर मिल जाएंगे जो आप यूज कर सकते हैं किसी भी अदर वेबसाइट में जहां पर आप अपना email I D, personal email I D नहीं देना चाहते। यहाँ पर आपको सिर्फ चेंज में क्लिक करना होगा और चेंज में क्लिक करने के बाद आपको कॉपी में क्लिक करना होगा। जैसे ही आप कॉपी करते हैं किसी भी आप वेबसाइट में जाके इसको पेस्ट कर सकते हैं या फिर आप वहाँ पर लिख सकते हैं। ये जो मेल है टेम्परेरी रहता है, ये ज़्यादा देर तक नहीं रहता है, ज़्यादा देर तक मतलब ज़्यादा दिन तक नहीं रहेगा। तो इसका आप यूज़ कर सकते हैं अगर टेम्परेरी आप किसी वेबसाइट पर जा रहे हो और अगर आपको ईमेल आईडी मांग रहा है किसी भी डाउनलोड करने के लिए चीज़ को, या फिर कई सारे ऐसे होते हैं मूवी डाउनलोड करने के लिए या फिर कुछ टेम्पल टेम्पलेट्स डाउनलोड करने के लिए, तो ऐसी जगह पर आप इस मेल का यूज़ कर सकते हैं और वहां से डाउनलोड कर सकते हैं बिल्कुल फ्री पे। तो फर्स्ट था ये, अब दूसरे की ओर चलते हैं, चलिए। तो दोस्तों इसके बाद हमारे पास जो दूसरा टूल है उसका नाम है edit web page. Edit web page को जैसे ही आप ओपन करते हैं आपके पास ऐसा कुछ एक लोगो बन के आएगा। उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपके पास जो सर्च का ऑप्शन है, यहाँ पर आप सर्च इंजन है, यहाँ पर आप सर्च कर सकते हैं किसी भी चीज़ को। यहाँ पर मैं फ्लिपकार्ट लिख देता हूँ और फ्लिपकार्ट पर आप यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ। फ्लिपकार्ट में जैसे ही आप जाते हैं यहाँ पर आपके पास काफ़ी सारे ऑप्शन हैं जहाँ पर आप क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर मैं फर्स्ट पेज को जो फ्लिपकार्ट का डिफॉल्ट है वो पेज ओपन कर लेता हूं। अब यहां पर आप देखिए, यहां पर कुछ भी आप सर्च कर लीजिए किसी भी रेट, जैसा कि मैंने आपको बताया था यहां पर आईफोन, यहां पर मैं सर्च कर लेता हूं आईफोन सेवन। उसके बाद हम इसको सर्च कर लेते हैं। सर्च करने के बाद आपको क्या करना है, बेसिक चीजें, यहाँ पर जो एडिट का पेंसिल का बटन दिया हुआ है उसको आपको क्लिक करना होगा। पेंसिल के बटन को जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपको यहाँ पर एडिट में क्लिक करना होगा और एडिट में जाने के बाद आप यहाँ पर आ, देख सकते हैं, मैं दिखाता हूं आपको एक सेकंड। यहाँ पर आप जा सकते हैं, यहाँ पर आप क्लिक कर लीजिए। यहाँ पर आप जाने के बाद इसको एडिट कर सकते हैं किसी भी रेट पे। तो यहाँ पर मैंने नाइन नाइन्टी नाइन या फिर फोर नाइन्टी नाइन यहाँ पर लिख देता हूँ और यहाँ पर से आप डायरेक्ट स्क्रीनशॉट भी इसका ले सकते हैं। तो यहाँ पर इसका फ़ायदा होता है आपको, अगर किसी भी तरीके से आपको किसी को मेल करना है या फिर ये फ्लिपकार्ट को बोलना है कि आपके आईडी पे या सॉरी आपके साइट पे ये रेट दिखाया जा रहा है, आप इसको कैसे मना कर सकते हैं। तो ये सभी चीज़ें हैं यहाँ पर आप कर सकते हैं। किसी भी वैल्यू चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर किसी भी तरीके का जो भी लैंग्वेज आपका दिखाया जा रहा है या फिर कुछ भी लिखा हो, यहाँ पर आप इसको सर्च कर लेते हैं और चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको स्क्रीनशॉट लेने के लिए भी एक बटन दिया हुआ है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर प्लस का एक कैमरे का बटन दिया हुआ है, यहाँ पर आप क्लिक कर सकते हैं और इसका स्क्रीनशॉट लेके आप भेज सकते हैं। तो ये था हमारा दूसरा टूल। चलिए तीसरे टूल की ओर चलते हैं। तो दोस्तों जो हमारा तीसरा टूल है उसका नाम है फ्लाई जीपीएस। जैसा कि आप देख सकते हैं ऊपर में fly G P S five point zero point eight लिखा हुआ है। अब यहाँ पर इसका क्या काम होता है, जैसे कि आप यहाँ पर लोकेशन बड़ा कर लीजिए और आपको अगर किसी को लोकेशन दूसरा दिखाना हो या फिर आप देखते होंगे जीपीएस में अगर आप किसी भी सर्च करते हैं तो आपका लोकेशन डायरेक्ट वहाँ पर शो कर देता है। अगर आपको फेक जीपीएस या फिर फेक लोकेशन आपको किसी को शो करना है वहाँ पर डाउनलोड करके या फिर आप उसको स्क्रीनशॉट लेके उसको भेज सकते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना होगा, सबसे पहले इसको हम छोटा कर लेते हैं जो हमारा लोकेशन है उसको। यहाँ पर जैसे मैं न्यू दिल्ली कर देता हूँ, न्यू दिल्ली करने के बाद यहाँ पर हम इसको बड़ा कर लेते हैं और इसके बाद हम इसको यहाँ पर जो लोकेशन है प्लीज सेलेक्ट the menu, यहाँ पर आप क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद आपको जीपीएस सर्विस रन यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इसको क्लिक करते हैं फिक्स कर दीजिए और यहाँ पर सेटिंग में जाके आप अपना जो सेटिंग है वो कंप्लीट कर लीजिए। यहाँ पर जैसे डेवलपर ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पर आपको जीपीएस का ऑप्शन मोड ऑन करना होगा। तो मैं यहाँ पर जिसका जीपीएस का ऑप्शन मोड का ऑन कर लेता हूँ और यहाँ पर कहाँ दिया हुआ है, कहाँ दिया हुआ है, कहाँ दिया हुआ है, wireless certificate, select G P S, G P S, okay G P S, G P S, G P S कहाँ गया, जीपीयू रेंडर है यहाँ पर, जीपीएस हमारे पास यहाँ पर नहीं है, G P U, G P U, C P U, okay. तो यहाँ पर हम इसको अनेबल कर लेंगे। जैसे ही हम इसको अनेबल करते हैं यहाँ पर आपको रनिंग पॉज करना होगा और आपका जो लोकेशन है वो डायरेक्ट यहाँ पर शो कर देगा। उसके बाद फिर आप यहाँ पर क्लिक करके आप अपने किसी भी लोकेशन को, किसी भी फ्रेंड को अपना लोकेशन गलत दिखा सकते हैं और आपको आ, इसके लिए किसी भी तरीके का फीस देना नहीं पड़ता है। जीपीएस फ्लाई जीपीएस जो है वो बिल्कुल फ्री रहेगा। आप इसको गूगल Playstore से बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं और इसका यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए हम सब चलते हैं हमारे चौथे और आ, चौथे एक टूल्स की तरफ। जैसे मैंने आपको बताया था पांच टूल मैंने बताने वाला हूं, तो यहां पर हम चौथा टूल की ओर चलते हैं। तो दोस्तों हमारे पास जो चौथा टूल है उसका नाम है ऑरबोट। जैसा कि आपने सुना होगा डार्क वेब या फिर आप बहुत सारे ऐसे वेबसाइट्स हैं जिसके अंदर आप नहीं जा सकते, गूगल डायरेक्ट उसको स्ट्रिक्ट कर देता है। तो डार्क वेब वही होता है जिसमें आपको गूगल जाने नहीं देता। तो इसकी आ, मदद से आप वहाँ पर डार्क वेब अपना सर्च कर सकते हैं और किसी भी तरीके से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो ऑरबोट को आप डाउनलोड कर लीजिए अपने android फ़ोन पर और आप इसका यूज़ करना चाहते हैं तो आपको बेसिक सी चीज़ है, इसमें आपको सिर्फ स्टार्ट में क्लिक करना होगा। जैसे ही आप स्टार्ट में क्लिक करते हैं आपका जो ऑरबोट है वो स्टार्टिंग यहाँ पर कर रहा है। जैसे ये कंप्लीट होने के बाद आपको जो I P address होता है वो छुपा रहेगा या फिर लगातार चेंज होता रहेगा, जिससे आपका लोकेशन जान पाना या फिर आपके मोबाइल की इन्फॉर्मेशन जान पाना बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं डार्क वेब में जाने के लिए और किसी भी तरीके का ब्राउज़र जो आप यूज़ नहीं करना चाहते या फिर आप किसी को शो नहीं करना चाहते हैं, तो इस तरीके से आप ऑरबोट का यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर स्टॉप होने के बाद आप यहाँ पर देखिए ओपन हो चुका है ये bootstrap hundred percent done. Okay, यहाँ पर हम ब्राउजर में क्लिक करते हैं। जैसे ही आप ब्राउजर में क्लिक करते हैं यहाँ पर आपके पास इंस्टॉल और फॉक्स दिया हुआ है जिसका आप यूज़ कर सकते हैं किसी भी तरीके से ब्राउज करने के लिए, या फिर आप स्टैंडर्ड ब्राउजर जो आपके मोबाइल पे अवेलेबल है उसका भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैं गूगल क्रोम में क्लिक करता हूँ और इसके बाद यहाँ पर पासवर्ड हम ओपन कर लेते हैं और यहाँ पर हम चलते हैं सबसे पहले गूगल डॉट कॉम पे। गूगल डॉट कॉम में जाने के बाद आप यहाँ पर आ, किसी भी तरीके का कुछ भी, जैसे कि मैं ये अगर यूज़ करता हूँ या फिर आप कुछ और अगर सर्च करना चाहते हैं तो कुछ और भी सर्च कर सकते हैं। जैसे कि डार्क वेब अगर लिख, लिखता हूँ मैं यहाँ पर डार्क वेब में लिख देता हूँ, उसके बाद फिर यहाँ पर सर्च कर लेते हैं। यहाँ पर आप देखिए आपका जो डार्क वेब है उसका पूरी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दिया हुआ है। जितने भी प्रकार के वेबसाइट्स होते हैं जहाँ पर आपको जाना बनाना होता है, मना होता है, स्ट्रिक्ट होता है, वहाँ पर आप नहीं जा सकते। तो ऐसे ही वेबसाइट्स हैं यहाँ पर, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। और आप अगर उसमें जाना चाहते हैं, अगर आप लैपटॉप में यूज़ करना चाहते हैं या फिर डेस्कटॉप में यूज़ करना चाहते हैं, तो वहाँ पर आपके पास टॉर ब्राउज़र जो होता है वो भी आप यूज़ कर सकते हैं। या सेम एप्लीकेशन है जो आपका टॉर ब्राउज़र है वो और जो हमारा एप्लीकेशन ये है और वॉच, वो दोनों सेम है, तो आप इसका दोनों का यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए फाइनल और लास्ट हमारे एप्लीकेशन की ओर चलते हैं और मैं आपको बताता हूँ कि हम इसका यूज़ कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों हमारा जो लास्ट एप्लीकेशन है उसका नाम है क्रुक कैचर। तो आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं Playstore से बिल्कुल फ्री पे। और जैसे ही आप इसको इंस्टॉल करते हैं आपके पास यहाँ पर काफ़ी सारे इन्फॉर्मेशन होते हैं। इसका काम क्या होता है, जैसे कि आप अगर किसी मोबाइल को कहीं छोड़ देते हैं या फिर आपका मोबाइल कहीं मिस हो जाता है तो आपका ये यूज़ होगा कि आप इसमें एप्लीकेशन सॉरी एस एम एस आप यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हैं। जो अगर किसी ने आ, अपना सिम कार्ड अगर चेंज किया या फिर आप पासवर्ड खोलने की कोशिश करता है तो उसका डायरेक्ट फोटो लेके ये स्क्रीनशॉट पर रख सकता है मेमोरी पे। और अगर आपका किसी भी सिम, जैसे सिम का तो हो गया, उसके बाद फिर अगर कहीं लोकेशन है तो उसका लोकेशन पता करना हो तो डायरेक्ट आप अपने मोबाइल से कर सकते हैं। आपके पास यहाँ पर ईमेल एड्रेस भी आएगा, आपके पास एस एम एस भी आएगा, नोटिफिकेशन भी आएगा। तो ये सभी चीज़ें आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। किसी भी तरीके से अगर आपका मोबाइल खोता है या फिर आप भूल जाते हैं या फिर चोरी हो जाता है तो इस चीज़ के लिए आप अपने android फ़ोन पर ये यूज़ कर सकते हैं। ये बिल्कुल फ्री रहेगा, आपको इसके लिए किसी भी तरीके का पैसा देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको सिंपल से यहाँ पर एक्टिवेशन में क्लिक करना होगा, मैंने पहले ही कर चुका है। यहाँ पर हम इसको नेक्स्ट कर देते हैं। अटैम्प्ट दिया हुआ है यहाँ पर थ्री, अगर थ्री अटैम्प्ट है किसी भी तरीके से आ, कोई अपना पासवर्ड खोलना चाहता है तो आपका जो फ़ोन है वो कैमरा है वो डायरेक्ट यहाँ पर फोटो ले लेगा और वहाँ पर स्टोर कर देगा। तो आपको पता चल जाएगा कि आपका जो मोबाइल है वो कौन आ, सॉरी ओपन करना चाहता था या फिर कौन भी इंफॉर्मेशन देखना चाहता था, ये सभी आप चीज़ यहाँ पर पता लगा सकते हैं आराम से। यहाँ पर हम इसको नेक्स्ट कर लेते हैं, एक्टिवेट now कर देते हैं और यहाँ पर ऑथेंटिकेशन पूछ रहे हैं, यहाँ पर ऑथेंटिकेशन क्लिक कर देते हैं और हमारा जो ईमेल एड्रेस है वहाँ पर हम इसको क्लिक कर लेते हैं। ईमेल एड्रेस कंप्लीट होने के बाद आपको यहाँ पर अलाउ करना होगा। अलाउ करने के बाद आपको यहाँ पर फिर से नेक्स्ट करना होगा, एक्टिवेट हो गया। उसके बाद फिर नेक्स्ट करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको पास कैमरा, लोकेशन और स्टोरेज, यहाँ पर आपको तीनों को ऑप्शन करना होगा। ओके, तो यहाँ पर हम ओपन सेटिंग में कर लेते हैं। आ, फिर से ये यहाँ पर फिर से सेटिंग पूछेगा, अब इसको हम बैक कर लेते हैं। I think यहाँ पर बैक कर लेना ज़्यादा अच्छा रहेगा। अब यहाँ पर हम लोकेशन स्टोरेज जो है वो उसको हम ऑन कर देते हैं, ऑन कर देते हैं। ओके, यहाँ पर हम अलाउ कर देते हैं। ओपन सेटिंग ओवरले, अरे यार फिर से हम इसको अनइंस्टॉल करना होगा किसी एप्लीकेशन को, जिसके कारण यहाँ पर यह एरर दिखा रहा है। उसके बाद फिर आप इसको नेक्स्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट करने के बाद डिनाई ओपन सेटिंग, ये हमको करना ही होगा। अब यहाँ पर क्या है, आपको कुछ एप्लीकेशंस ऐसे होते हैं, ये जो एरर है आपका यहाँ पर आपके पास, जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पर लिखा हुआ है To change this permission setting you first have uh, to turn off the screen overlay from setting app। तो यहाँ पर क्या होता है, बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशंस आते हैं जो डिटेक्ट करता है स्क्रीन ओवरले को, तो आप उसको अनेबल कर सकते हैं या फिर आप वहाँ पर अनइंस्टॉल कर दीजिए उसको डायरेक्ट, ये जो ऑप्शन है या फिर जो एरर है ये ऑटोमेटिक हट जाएगा और आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने आपको बताया जैसे कि अगर किसी ने आपका फ़ोन छूना चाहे या फिर उसका स्क्रीन लॉक पासवर्ड डालता है तो आपको वहाँ पर कैमरा ऑन करना होगा। लोकेशन जी पी एस, जैसे कि आपका फ़ोन गुम हो जाता है तो आप उसका लोकेशन आराम से ट्रैक कर सकते हैं। और अगर आप भूल जाते हैं या फिर चोरी हो जाता है तो आपका अगर सिम कार्ड किसी ने दूसरा लगाया तो आपके पास डायरेक्ट ईमेल जा सकता है और आपके पास वहाँ पर एस एम एस आ जाएगा कि किसका नंबर आपके मोबाइल पर रजिस्टर्ड है। तो दोस्तों इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपने अभी तक ये वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए। और अगर आपका कोई सवाल या सुझाव हो तो प्लीज़ कमेंट में ज़रूर लिख दीजिएगा। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आप लोगों को लाता रहता हूँ ऐसे नई नई वीडियोज़ और नई नई जानकारियाँ। तो आज के लिए सिर्फ इतना ही दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम।